नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan Ganga में। आज मैं आप लोगों को छत्तीसगढ़ के इतिहास के बारे में बताने वाली हूँ कि किस प्रकार छत्तीसगढ़ रामायण काल, महाभारत काल, बौद्ध धर्म और जैन धर्म में छत्तीसगढ़ की भूमिका थी। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास। तो आज हम ये देखेंगे तो इतिहास जो है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पहला होता है प्रागैतिहासिक काल, या इसी को हम इंग्लिश में कहते हैं प्री हिस्टोरिक टाइम। दूसरा आपका होता है आद्यैतिहासिक काल, या इसी को हम इंग्लिश में कहते हैं प्रोटो हिस्टोरिक टाइम। और अब हमारा थर्ड होता है ऐतिहासिक काल, या इसको हम इंग्लिश में कहेंगे हिस्टोरिक टाइम। तो हम ये देखेंगे कि सबसे पहले प्रागैतिहासिक काल, आगैतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, इन तीनों में छत्तीसगढ़ की भूमिका जो थी वो किस प्रकार थी। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आता है हमारा प्रागैतिहासिक काल। तो प्रागैतिहासिक काल आपका होता क्या है? ये उस काल को कहते हैं जहाँ पर जो घटनाएं घटी हैं उसका कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिलता, कोई भी लिखी हुई चीज़ें नहीं मिलती, तो उसको हम प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत रखेंगे। छत्तीसगढ़ में भी इससे रिलेटेड कई जगह कुछ चीज़ें मिली हुई हैं, आइए उसको भी देखते हैं। <clears throat> सबसे पहले रायगढ़, छत्तीसगढ़ में जो रायगढ़ स्थित है वहाँ पे सिंघनपुर गुफा है, जहाँ पे आपको ये दिखेगा कि शिकार करता हुआ मानव की आकृति मिलेगी आपको, प्राचीनतम शैलाश्रय मिलेंगे, ये सारी चीज़ें आपको रायगढ़ में मिलेंगी। रायगढ़ में एक और जगह है कबड़ा पहाड़, यहाँ पर आपको पंक्तिबद्ध मानव समूह के चित्र मिलेंगे। फिर आता है बालोद। बालोद में एक जगह है आपका भुज गहंग करके, वहाँ पर आपका महापाषाणिक स्मारक मिलेंगे। फिर आता है आपका जगदलपुर के पास में है कोंडा गांव, वहाँ पर आपको मिलेगा गढ़ धनोरा। गढ़ धनोरा में क्या है, पाषाण घेरे आपको वहाँ पे मिलेंगे। आइए अब आगे देखते हैं। तो दूसरा हमारा आता है आद्यैतिहासिक काल, यानी कि proto historic time. Proto historic time में क्या उस काल को कहा जाएगा जिसमें लिखी हुई चीज़ें तो आपको मिलेंगी लेकिन उसको पढ़ नहीं सकते आप, उसको हम आद्यैतिहासिक काल बोल सकते हैं। इस काल में सिंधु सभ्यता या फिर आप कह सकते हैं हड़प्पा सभ्यता जो है, इन सब जगहों को आद्यैतिहासिक काल में रखा जाता है। लेकिन इसमें छत्तीसगढ़ में ऐसी कोई भी जगह नहीं है जिसको हम आद्यैतिहासिक काल बोल सकें। जैसे कि सिंधु घाटी से रिलेटेड चीज़ें जो हैं, तो सिंधु सभ्यता से रिलेटेड कुछ जगह हैं, जैसे कालीबंगन। कालीबंगा जो है वो आपको राजस्थान में मिल जाएगा। वैसे ही है आपका मांडा, ये आपको मिलेगा जम्मू कश्मीर में। दाई माबाद भी है जो कि आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। तो ऐसी काफ़ी जगह है जो भारत में उपस्थित है, लेकिन छत्तीसगढ़ में सिंधु घाटी या हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड कोई भी चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। चलिए देखते हैं आगे। तो आगे हमारा आता है ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल जो है उसके अंतर्गत हम वैदिक काल को लेते हैं। वैदिक काल को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पहला होता है ऋग्वैदिक काल, जो कि 1150 ईस्वी से 1000 ईस्वी पूर्व तक था। दूसरा आता है आपका उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल जो है वो 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक था। वैदिक काल में आपको ये देखने मिलेगा कि जो ग्रंथ है उसमें आपको छत्तीसगढ़ का उल्लेख मिलेगा। जैसे कि एक रचना थी परिवर्ती वैदिक काल में लिखी गई रचना शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ, इसमें आपको छत्तीसगढ़ क्षेत्र का सर्वप्रथम जो है आपको वर्णन मिलेगा। इसमें नर्मदा नदी का नाम लिया गया है। उस समय नर्मदा नदी को रेवा नदी के नाम से भी जाना जाता था। तो ये है आपका ऐतिहासिक, आद्यैतिहासिक और प्रागैतिहासिक में छत्तीसगढ़ का वर्णन। अब आइए आगे देखते हैं कि रामायण काल, महाभारत काल में किस प्रकार से छत्तीसगढ़ का उल्लेख हुआ था। तो आइए सबसे पहले देखते हैं रामायण काल में किस प्रकार छत्तीसगढ़ का नाम आता है। देखिए, छत्तीसगढ़ का जो प्राचीन नाम था वो दक्षिण कौशल था। ये रामायण काल के नाम पर ही रखा गया था, दक्षिण कौशल। दक्षिण कौशल का नाम कैसे पड़ा, ये मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बहुत ही अच्छे से डिस्क्राइब करके बताया है। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दी है, वहाँ से भी आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। उस समय बस्तर, छत्तीसगढ़ का जो बस्तर है उसका नाम रामायण काल पे दंडकारण्य के नाम से भी जाना जाता था। शिवरी नारायण भी है छत्तीसगढ़ में। यहीं पर भगवान श्री राम ने सबरी नामक जो महिला थी उनके हाथों से उनके जूठे बेर खाए थे। उसके बाद आता है आपका वाल्मीकि। वाल्मीकि जो है लवकुश की जन्म स्थली थी। ये क्षेत्र जो है तुरतुरिया महासमुंद में स्थित है। आइए आगे देखते हैं।
अच्छा, दक्षिण कौशल के जो राजा थे वो थे आपके भानुमंत, जिनकी पुत्री कौशल्या जो थी उनके साथ राजा दशरथ का विवाह हुआ था। राजा भानुमंत जो थे, जो कौशल्या के पिताजी थे, उनकी कोई भी आ, संतान जो थी वो उनका आ, बोल सकते हैं आप शासन जो है संभालने के लिए नहीं था। इस वजह से उन्होंने अपना जितना भी राजबार था उन्होंने राजा दशरथ को सौंप दिया और फिर राजा दशरथ जो है वहाँ के राजा बन गए। उस समय ये भी माना जाता था कि भगवान श्री राम जो है उन्होंने अपने वनवास का अधिकतर समय जो है वो दंडकारण्य में बिताया। दंडकारण्य जो बस्तर जिले में स्थित है। इसके पहले ये भी माना जाता है कि श्री राम के पुत्र कुश ने कुश स्थली, जिसको अभी सिरपुर के नाम से जाना जाता है, उस क्षेत्र को राजधानी बनाकर शासन किया था। दक्षिण कौशल में प्राचीन काल में कोशली नामक की जो भाषा है उसका उपयोग किया जाता था, जो छत्तीसगढ़ की प्राचीन भाषा थी। तो इस प्रकार छत्तीसगढ़ में आपको रामायण का अस्तित्व मिलेगा, या फिर आप ये कह सकते हैं कि रामायण काल में छत्तीसगढ़ का काफ़ी ज़्यादा जंगलों का यहाँ पर राजा दशरथ जो थे वो भी यहाँ के राजा थे। तो आप इस प्रकार से कह सकते हैं कि छत्तीसगढ़ का रामायण काल में काफ़ी अच्छा महत्व था। आइए अब आगे देखते हैं। तो आगे हम ये देखते हैं कि महाभारत काल में किस प्रकार से छत्तीसगढ़ का उल्लेख हुआ है। तो सबसे पहले देखिए, छत्तीसगढ़ का महाभारत के समय उसका नाम जो था कौशल, या आप कह सकते हैं उसको कि प्राकौशल था। दूसरा चीज़ बस्तर जो है, जिसका मैंने अभी बताया कि रामायण काल में उसको दंडकारण्य कहा जाता है, वैसे ही महाभारत काल में जो है बस्तर को का कांतार या महाकांतार कहा जाता था। अभी जो सिरपुर क्षेत्र है, जो कि अर्जुन पुत्र ब्रह्मवाहन की राजधानी थी उस समय, उसको चित्रांगदपुर कहा जाता था। और आपने सुना होगा रतनपुर का नाम, तो रतनपुर क्षेत्र जो है उसमें राजा मोरध्वज एवं ताम्रध्वज की जो थी वो राजधानी थी महाभारत काल के समय पे। आइए आगे देखते हैं फिर क्या हुआ। देखिए, महाभारत काल में आपको चित्रोत्पला, जिसको आज के टाइम पे महानदी कहा जाता है, उसमें उसका आपको भीष्म पर्व में जो है काफ़ी अच्छा आपको उल्लेख मिलेगा। महानदी का काफ़ी अच्छा वर्णन किया गया है। फिर छत्तीसगढ़ का नाम जो है कौशल नाम से था सभा पर्व में। सभा पर्व जो था उसमें छत्तीसगढ़ का नाम जो था वो कौशल नाम से आपको मिलेगा।
इसके अलावा महाभारत काल में छत्तीसगढ़ जो था वो पांडववंशी सहदेव के द्वारा जो था विजय हासिल किया गया क्षेत्र था। यहाँ पर उन्होंने अपनी जीत हासिल की थी, जिसका उल्लेख जो है वो महाभारत के भीष्म पर्व में आपको देखने को मिलेगा। इस प्रकार क्या है कि महा महाभारत के काल में भी आपको छत्तीसगढ़ का काफ़ी जगह पे उल्लेख मिल जाएगा कि महाभारत काल में भी छत्तीसगढ़ काफ़ी जगहों में आया हुआ था। मेन जो है वो इसका आपको मिलेगा महानदी का वर्णन, जो कि भीष्म पर्व में दिया गया है, जिसमें महानदी का नाम जो है चित्रोत्पला के नाम से बोला गया है। आइए आगे देखते हैं। आगे हम ये देखते हैं कि बौद्ध धर्म में किस प्रकार से छत्तीसगढ़ का जो है वो उल्लेख किया गया है। तो बौद्ध धर्म में क्या हुआ था, एक बौद्ध ग्रंथ है अवदंसातक, उसके अनुसार गौतम बुद्ध जो थे वो सिरपुर आए हुए थे। इसके अलावा गौतम भिक्षुक नागार्जुन जो थे वो सात वाहनों के काल में पहली शताब्दी में ही सिरपुर आए हुए थे। तो बौद्ध कालों में भी आपको काफ़ी चीज़ें देखने को मिलेंगी। इसके अलावा आप ये भी देखिए कि बौद्ध भिक्षुक आनंद जो थे वो छठवीं शताब्दी में सिरपुर में स्वस्तिक विहार में के निर्माण करता थे। स्वस्तिक विहार जो कि आनंद प्रभु कुटी विहार के नाम से भी आपको जाना जाता है। उसके बाद फिर चीनी यात्री वेन सांग जो थे वे पांडुवंशी महाशिवगुप्त के काल में 339 ईस्वी में सिरपुर आए हुए थे। बौद्ध धर्म के जितने भी यात्री थे वो मोस्टली जो है वो सिरपुर में ही आए हुए थे। इसके अलावा जो है चीनी यात्री, उसमें चीनी यात्रियों के राजकुमार जो थे वेनसांग, उन्होंने अपनी सिरपुर यात्रा का जो विस्तृत से एक बुक लिखी हुई है जिसका नाम था आपका सी यू की, ये चीनी नाम है आपका, तो उसमें किया गया है। छत्तीसगढ़ का वर्णन जो है इसमें सा किया स लो नाम से आपको वहाँ पे मिलेगा। इसका मतलब है कि छत्तीसगढ़। तो इस प्रकार बौद्ध धर्म में भी छत्तीसगढ़ का काफ़ी उल्लेख आपको देखने को मिलेगा। आइए आगे देखते हैं। आगे हम ये देखते हैं कि जैन धर्म में किस प्रकार से छत्तीसगढ़ का जो है वर्णन किया गया था। तो देखिए जैन धर्म में भी कई जगह में छत्तीसगढ़ आएगा। जैन धर्म के जो तीर्थकारी थे वो मोस्टली छत्तीसगढ़ आए हुए थे। जैसे कि आपको मैं बताती हूँ, जैन धर्म से संबंधित पहले जो तीर्थकार थे रहीसा भनाथ गुंजी और बूढ़ी खार से संबंधित हैं। बूढ़ी खार जो है वो मल्लार के नाम से भी आपका जाना जाता है। इसी प्रकार आप ये भी बोल सकते हैं कि जो सोलहवें तीर्थकार थे शांतिनाथ भाटागुड़ा, ये जो है बस्तर से संबंधित हैं, जो कि अभी मैंने आपको बताया बस्तर का उल्लेख जो है आपको जैन धर्म में भी मिला, आपको रामायण काल में भी मिला, आपको महाभारत में भी मिला। रामायण में आपको दंडकारण्य के नाम से मिला, महाभारत में आपको कांतार के नाम से मिला और आपको जैन धर्म में मिला। तो ये आप कह सकते हैं कि बस्तर का काफ़ी अच्छा उल्लेख सभी जगहों पे आपको मिलेगा। उसके बाद फिर क्या हुआ, जो तेईसवें तीर्थकार थे पार्श्वनाथ नगपुरा, ये इनका तीर्थ जो है वो दुर्ग से संबंधित है छत्तीसगढ़ के। उसके बाद जो चौबीसवें तीर्थकार थे महावीर स्वामी, उनका संबंध जो है आरंग से है, आरंग जो कि रायपुर के पास स्थित है। तो दोस्तों आज आपने क्या सीखा कि इतिहास में छत्तीसगढ़ का बहुत ही अच्छा उल्लेख है, चाहे आप महाभारत को ले लें, चाहे आप रामायण बोलें, चाहे आप बौद्ध धर्म बोले, चाहे आप जैन धर्म बोले। और आपने आज ये भी सीखा कि प्रागैतिहासिक, आद्यैतिहासिक और ऐतिहासिक काल में छत्तीसगढ़ का किस प्रकार से रोल था। तो छत्तीसगढ़ मोस्टली सभी जगह आया हुआ था, मेनली यहाँ के वनों के कारण। तो आज की वीडियो में इतना ही। ये आपका छत्तीसगढ़ का पार्ट दो था। इसके बाद मैं आप लोगों के लिए छत्तीसगढ़ के वन से रिलेटेड वीडियो लेकर आऊँगी। तो तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझसे पूछिएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।